आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ कि अगर कुछ पॉइंट जो मैं आज के वीडियो में आपको बताने जा रहा हूँ अगर आपके अंदर है, ध्यान से सुनिए, अगर ये पॉइंट जो मैं बोलने जा रहा हूँ अगर आपके अंदर है तो आपको अब ज़रूरत है कि आप अपने सराउंडिंग में एक बाउंड्री क्रिएट करें। जी हाँ, बाउंड्री यहाँ की मैं कोई फिज़िकल दीवार खड़ी करने की बात नहीं कर रहा हूँ। एक ऐसी बाउंड्री जिसमें सिर्फ आप होंगे, आपके थॉट, आपके इमोशंस, आपकी एनर्जी होगी, दूसरे को परमिशन नहीं होगी इसमें एंटर करने के लिए। जी हाँ, तो वो क्या-क्या पॉइंट्स है इसके बारे में मैं आपको बताने जा रहा हूँ। सबसे पहला, अगर आपके अंदर एक ऐसी आदत है कि आप किसी को ना नहीं कह सकते हैं। जी हाँ, कई लोगों की ऐसी आदत होती है कि वो ना नहीं कह सकते हैं। तो अगर ऐसी आदत आपके अंदर है तो आपको ज़रूरत है कि आप एक बाउंड्री क्रिएट करें अपने आसपास। दूसरी बात कि अगर कोई ऐसी मैटर चल रही है, ठीक है, कोई ऐसी मैटर चल रही है जो आपसे रिलेटेड है, लेकिन फिर भी आप उसके बारे में बात नहीं कर पा रहे हैं, ठीक है, कई बार होता होगा ना घर में या ऑफिस में आपके बारे में कुछ बात चल रही है, लेकिन आप उसके बारे में बोल ही नहीं पा रहे हैं कि नहीं ये गलत हो रहा है मेरे साथ, ठीक है, होता है ना, कई लोगों को ऐसा होता है, बातचीत बहुत चल रही है, लोग कर रहे हैं आपके बारे में, लेकिन आप कुछ बोल ही नहीं पा रहे हैं। अगर ऐसा भी कुछ है आपके अंदर तो आपको अब बाउंड्री क्रिएट करने की शुरुआत कर देनी पड़ेगी। आप कई बार ऐसा पाएंगे, अपने आप को एक ऐसी सिचुएशन में पाएंगे जहां आप अपने आप को अकेला महसूस करेंगे, स्ट्रेसफुल महसूस करेंगे, एंजाइटी एनर्जियस महसूस करेंगे, एनर्जी ड्रेन होती हुई आपको महसूस होगी। घर के लोग या ऑफिस के लोग या बाहर या फ्रेंड्स ऐसा कुछ है, समाज के लोग या कुछ भी है, वो एंजॉय करेंगे लेकिन आपको अकेला छोड़ देंगे, आपको शामिल नहीं करेंगे उस एंजॉयमेंट में। वो लोग बाहर घूमने जाएंगे लेकिन आपको घर पे अकेला रखेंगे।
वो फ्रीडम हासिल करेंगे लेकिन आपको फ्रीडम नहीं दी जाएगी। होता होगा ना? तो अगर ऐसा भी कुछ हो रहा है तो समझ लीजिए कि आपको अपने आसपास एक सेफ स्ट्रांग बाउंड्री क्रिएट करने की ज़रूरत है। ठीक है, अगर आप अपने आप के लिए टाइम नहीं दे सकते हैं तो भी बाउंड्री क्रिएट करने की ज़रूरत है। सुबह से लेकर रात तक, देखिए यहाँ मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि आप अपना सब कुछ काम छोड़ दीजिए, सिर्फ अपने को ही टाइम दीजिए। नहीं, जिम्मेदारियाँ मैं भी निभाता हूँ अपने परिवार के प्रति जो भी है, आप भी सभी जिम्मेदारियाँ निभाइए। मैं ऐसा नहीं कह रहा हूँ कि ये सब छोड़ देना है। घर का काम है, ऑफिस का काम है, जो भी करना है करिए, लेकिन दिन में कम से कम तीस मिनट आपका अकेले का होना चाहिए, जिसमें आप अपनी जो भी आपको खुशी मिल रही है, जॉय मिल रहा है, ठीक है, आपकी कोई अच्छी टैलेंट है या आदतें हैं, ठीक है। बचपन में जैसे देखते हो ना कि हमारी बहुत कुछ इच्छाएं होती है, कलरिंग करना, पेंटिंग करना, गाना सुनना, डांस करना, स्टोरी लिखना, बुक्स पढ़ना, मेडिटेशन करना, ठीक है, कुछ सोशल वर्क करना। तो अगर आप अपने आप के लिए टाइम नहीं दे पा रहे, कम से कम ट्वेंटी टू थर्टी मिनट्स तो ज़रूर से, तो भी आपको सेफ बाउंड्री क्रिएट करने की ज़रूरत है, क्योंकि ये बहुत ज़रूरी है आपको अपने लिए टाइम देना। ठीक है, सब जिम्मेदारियां निभाइए, सब कुछ करिए, जॉब करिए, सब कुछ, लेकिन फिर भी दिन में कम से कम डेली आधा घंटा तो ज़रूर से अपना देना है, जिसमें आपको खुशी मिले वो आपको काम करना है, जो आपका पैशन है उसके पर आपको काम करना है। ठीक है, फिर हर बात पे एग्री हो जाना। कई बार ऐसा होगा कि आप बस हर बात पे एग्री, सामने वाला जो कहेंगे बस आप एग्री ही एग्री, भले चाहे उसको करने के बाद आपको फीलिंग आ रही यार कहाँ ये मैंने कर दिया, कहाँ मैंने बस हाँ बोल दिया, एग्री ही एग्री, एग्री ही एग्री, होता होगा ना। तो अगर ऐसा भी हो रहा है तो भी आपको सेफ बाउंड्री क्रिएट करने की ज़रूरत है। और लास्ट में आपको कहूँगा कि अगर मान लीजिए कोई ऐसा पर्सन है जो आपके प्रति हिंसा कर रहा है, गाली गलौज कर रहा है, डिसरिस्पेक्ट कर रहा है, लेकिन हर बार अगर आप उसको माफ़ कर रहे हैं, हर बार आप उसको माफ़ कर रहे हैं, तो भी आपको आपके पास सराउंडिंग में एक स्ट्रॉन्ग बाउंड्री क्रिएट करने की ज़रूरत है। देखिए, नॉर्मल तो चलता है, मैं नॉर्मल की बात नहीं कर रहा हूँ, ठीक है। बहुत कुछ हिंसा कर रहा है, बार बार डिसरिस्पेक्ट कर रहा है, आपकी इंसल्ट कर रहा है, उस टाइम की बात कर रहा हूँ। एक बाउंड्री क्रिएट करने की ज़रूरत हो चुकी है। तो ये सब जो बातें हैं, अगर आप अपने अंदर पा रहे हैं तो आपको, आपके पास ये टाइम आ चुका है कि अब आप अपने आसपास एक सराउंडिंग, एक स्ट्रॉन्ग बाउंड्री क्रिएट करें जिसमें सिर्फ आप होंगे, आपके थॉट होगी, आपकी एनर्जी होगी, आपके वाइब्रेशन होगी, आपके इमोशंस, आपका वर्क, आपका पैशन, आपकी लाइफ होगी। नो वन कैन एंटर, चाहे कितना भी क्लोज क्यों ना हो, ठीक है। No one can enter in this boundary, ठीक है। याद रखिए, अगर बाउंड्री क्रिएट नहीं करेंगे तो धीरे धीरे आप नेगेटिव पैटर्न में फंसते जाएंगे, स्ट्रेस, टेंशन, डिप्रेशन में फंसते जाएंगे, आप बीमारी में फंसते जाएंगे, साइकोलॉजिकल इश्यू में फंसते जाएंगे, आप आपको पता भी नहीं चलेगा, आप अपने आप का नुकसान करते रहेंगे, ठीक है। मैं ऐसा नहीं बोल रहा हूँ कि <laughs> सबको डिसरिस्पेक्ट कर दीजिए, सबको गाली गलौज कर दीजिए, गुस्से से बात कर लीजिए, मैं ऐसा बिल्कुल नहीं बोल रहा हूँ। सबको रिस्पेक्ट रिस्पेक्ट से बात करनी है, लेकिन फर्मली बोलना है, ठीक है। शांति से बोलना है, लेकिन फर्मली बोलना है कि हाँ, ये बाउंड्री है मेरी, अब ये नहीं चलेगा, मुझे भी मेरा हक दीजिए, मुझे भी खुशी लेनी है, मुझे भी बात करनी है अपने आप के बारे में, मेरे भी इमोशंस है, मेरी भी लाइफ है, मुझे भी टाइम चाहिए थोड़ा अपने लिए, ठीक है। थोड़ा टाइम तो चाहिए ना। पूरी जिम्मेदारी सुबह शाम निभा रहे हैं, निभाइए, सब कुछ करें, लेकिन थोड़ा टाइम निकालिए अपने लिए। फिर ऐसा नहीं होना चाहिए कि आप पाँच पाँच दस दस घंटे अपना ही काम करते रहे और सब सब कुछ भूल जाएं, ठीक है। एंड हाँ, सर ने बोला था अपने आप के लिए, तो चलो मोबाइल में, इंस्टाग्राम में या फेसबुक में या फिर कहीं और बस गेमिंग में मैं रहूँ, नहीं, ये ये करने को नहीं बोल रहा हूँ मैं, कुछ क्रिएटिव, कुछ अच्छा करने के लिए बोल रहा हूँ मैं, ठीक है। मेरी बात को फिर अब गलत तरीके से भी ना लें, ठीक है, अच्छा करने को मैं बोल रहा हूँ, ओके। और एक तरह के प्रोटेक्शन बबल भी आप क्रिएट कर सकते हैं, जिसमें चाहे कितना भी आप लोग आपके विरुद्ध में बोलेंगे, लेकिन आपको कोई इफेक्ट नहीं होगी। और इस तरह की प्रोटेक्शन बबल की टेक्निक मैं अपने NLP के कोर्स में सिखाता हूँ। बहुत इफेक्टिव टेक्निक होगी। सामने वाला पर्सन चाहे कितना भी आपको बोले, आपको कोई फ़र्क नहीं पड़ेगा। जी हाँ, इस तरह की बहुत सारी टेक्निक्स होती है जो आपको मेंटली इमोशनली स्ट्रांग बनाती है, आपकी लाइफ बहुत बेहतर करती है, आपको physically, mentally, emotionally, relationship, finance, spirituality बहुत में ये सब हेल्प करती है। तो इसमें NLP आपको बहुत हेल्प करती है, मेरी भी बहुत हेल्प की है उसने। लाइफ को जीने का नज़रिया मेरा बदला है, अपने आप की जो मेरी पहचान है वो भी NLP ने बदली है। तो अगर आप भी बदलना चाहते हैं, NLP सीखना चाहते हैं, या और भी मेरे जो स्पिरिचुअल कोर्सेस हैं, रेकी है, लामाफेरा, क्रिस्टल, एंजल, आकाशिक रिकॉर्ड, ठीक है, अगर आप वो सीखना चाहते हैं तो 9974969080 ये मेरा व्हाट्सअप नंबर है, आप उस पर मुझे कांटेक्ट कर सकते हैं, ऑनलाइन या ऑफलाइन। वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक ज़रूर से कीजिए, कमेंट में भी मुझे ज़रूर से बताएं। नए हैं चैनल पर तो सब्सक्राइब ज़रूर से कीजिए और शेयर भी ज़रूर से कीजिए। Okay, thank you.